इंडिया में फाइनली अब आपको Starlink देखने को मिलेगा और जहां ऐसा लग रहा था कि Jio और Airtel से कंपीट करेगा, शायद ये लोग आपस में हाथ मिला के आपस में काम करें। लेकिन इससे रिलेटेड एक काफी सारे सवाल आते हैं, क्या सैटेलाइट कनेक्टिविटी इंडिया में सक्सेसफुल हो पाएगी, अभी तक क्यों नहीं आ पाया था, क्या स्टेटस है, कितने रुपए का मिलेगा और क्या वाकई में क्या इंडिया के लोग के लिए वैल्यू फॉर मनी बनाता है कि नहीं बनाता, इन सब के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि Starlink जो है वो SpaceX का पार्ट है, जो already low earth orbit satellites का यूज करके ग्लोबल लेवल पे सैटेलाइट कनेक्टिविटी प्रोवाइड करता है। और उसका बेसिक कंसेप्ट सिर्फ ये था कि आपको बस एक डिश एंटीना चाहिए, एक वाईफाई राउटर चाहिए और आप पूरी दुनिया में कहीं पर भी हो आप इसको इंटरनेट को यूज कर सकते हो। और ग्लोबली कई सारी कंट्रीज के अंदर ये ऑलरेडी यहाँ पे अवेलेबल है और लोग इसका यहाँ पर यूज करते हैं। लेकिन इंडिया में क्यों नहीं आया था अभी तक? देखो, इंडिया के अंदर कई सारे Regulatory Issues आ रहे थे और उसमें से एक चीज थी इसका मिसयूज होना और इलीगल एक्टिविटीज में यूज होना, क्योंकि ये एक ऐसी चीज है जिसे गवर्नमेंट ट्रैक नहीं कर सकती, जिसके कारण इसको पहले रेगुलेशन में लाना जरूरी है और उसके बाद इंडिया में इसकी परमिशन लेकर आए तब जाके ये काम करेगा। हालांकि अब जाके Starlink को यहाँ पे गवर्नमेंट से अप्रूवल, लाइसेंस वगैरह धीरे धीरे मिलना शुरू हो गए हैं और इसके बाद वो आगे चल के ऑक्शंस वगैरह में पार्ट करेंगे, ट्रायल्स करेंगे, जिसके बाद इंडिया के लिए टोटली यहाँ पे कंप्लायंस होंगे। यानी कहने का मतलब है कि Starlink की एंट्री अब हो गई है, लेकिन फिर भी एक दो अप्रूवल उन्हें लेने बाकी है, जिसके अंदर जब उन्हें गवर्नमेंट से और उनकी एजेंसी से प्रॉपर अप्रूवल मिल जाएगा कि किस तरीके से काम करना है, उसके बाद ये लोग इंडिया में अपना जो ऑपरेशंस होते हैं वो यहाँ पे सेटअप कर सकते हैं। और हाँ, अभी भी देखा जाए तो इन स्पेस एक ऑर्गेनाइजेशन है, वहां से अभी भी अप्रूवल इन्हें यहाँ पे बाकी है। अगर ये सारे अप्रूवल मिल जाते हैं तो आने वाले एक से दो महीने के अंदर ये अपने ट्रायल शुरू करेंगे। और अगर आप लोग सोच रहे हो कि इसका जो इंटरनेट होता है आप लोग आज साल यूज करने लगोगे, तो शायद कहना बात ये होगी कि यार इस साल तो बहुत मुश्किल है इसको आना। ये आपको देखने को मिलेगा 2026 में, यानी कि एक साल का इंतजार तो आपको करना ही पड़ेगा। चीजें इतनी ज्यादा फास्ट नहीं चलती यहाँ पे। लेकिन एक सवाल आता है, क्या जो Starlink है क्या ये वाकई में Jio और Airtel से कंपीट कर लेगा, या फिर Jio और Airtel जो है वो Starlink से हाथ क्यों मिला रहे हैं? क्योंकि देखा तो Jio की खुद की भी सैटेलाइट कम्युनिकेशन के अंदर वो लोग काम कर रहे हैं, Airtel यहाँ पे वन वेब के साथ पार्टनरशिप कर रहा था, और तीसरी कंपनी जिसे यहाँ पे लाइसेंस मिल रहा है वो होगी आपकी Starlink. यानी कहने का मतलब है कि जब Jio और Airtel है यहाँ पे तो Starlink इनके साथ क्यों आ रहा है, इनके साथ डायरेक्टली कंपीट क्यों नहीं करा? देखो, सिंपल सी बात है कि Starlink को पता है कि इंडिया में अगर वो आएगा, खुद अपने दम पे आएगा तो वो यहाँ पे फेल हो जाए, लेकिन Jio और Airtel जैसी कंपनी के साथ अगर बैकिंग लेकर आएगा तो उसको सक्सेसफुल होने के ज्यादा चांसेस है। प्लस Jio और Airtel के पास एक इंफ्रास्ट्रक्चर ऑलरेडी है काम करने के लिए, स्टोर्स हैं, यानी कि अपना जो प्रोडक्ट होता है Starlink वो Jio और Airtel के थ्रू यहाँ पर बेच सकता है। हालांकि मार्केट में काफी स्पेकुलेशन चल रही है कि इसकी प्राइसिंग वगैरह क्या होगी, तो इसके बारे में बता देता हूँ। करंट स्पेकुलेशन ये कहता है कि मार्केट में इसका जो सेटअप होगा वो तकरीबन थर्टी थ्री थाउजेंड रुपीज का होगा।
यस, तैंतीस हजार रुपए का होगा, जिसके अंदर एक डिश एंटीना होता है, एक वाईफाई राउटर आपको देखने को मिलता है, दो मेजर चीजें रहती है। इसके अलावा देखा जाए तो यहाँ पे इसकी प्राइसिंग के बारे में बोला गया तीन हजार, चार हजार, कुछ लोग कह रहे हैं कि शायद सात हजार रुपए पर मंथ भी हो सकती है। वेल, इंडिया के अंदर इस टाइप की जो प्राइसिंग होती है वो बहुत ही ज्यादा एक्सपेंसिव मानी जाती है, क्योंकि आज के समय में इंडिया में लोग दो सौ तीन सौ रुपए देके अनलिमिटेड इंटरनेट को यहाँ पे यूज कर लेते हैं। इंडिया में लोकल इंटरनेट के सर्विस प्रोवाइडर्स भी है और इंडिया के अंदर यहाँ पे एयर फाइबर जब से आया जियो का, तो उसके बाद यहाँ पे इंटरनेट काफी सस्ता हो गया, इवन वायरलेस वाला भी। कहने का मतलब ये कि जब मार्केट में ऑलरेडी सस्ते ऑल्टरनेटिव्स है तो लोग इतने महंगे ऑल्टरनेटिव्स के ऊपर जाएंगे क्यों? ऊपर से बात की तो Starlink के साथ एक और नेगेटिव चीज है उसकी स्पीड्स। आज जो उसकी स्पीड्स बताई जाती हैं 25 मेगाबिट्स पर सेकंड से लेके 200 टू 300 मेगाबिट्स पर सेकंड जाती है मैक्सिमम। हालांकि एक बात जानना जरूरी है कि Starlink का जो इंटरनेट रहता है ये इस तरीके से बनाया गया है, डायरेक्टली सैटेलाइट के थ्रू कम्युनिकेशन करता है, यानी कि सैटेलाइट होना चाहिए, उसके बीच में लाइन ऑफ साइट आपकी डिश एंटीना के साथ होनी चाहिए और बीच में कोई ऑब्स्टेकल नहीं होना चाहिए। उस आइडियल केस के अंदर 200, 250, 300 एमबीपीएस भी ले सकता है। लेकिन प्रॉब्लम बताऊं क्या आती है, तब आ सकती है जब यहाँ पे बादल आ जाए, बारिश हो जाए, मौसम खराब हो जाए, कुछ भी हो सकता है। और जब इस तरह की हालत होती है ना तो यहाँ पे इंटरनेट की स्पीड्स पर भी फर्क पड़ता है। इवन यहाँ पे लोगों का ये भी कहना है Starlink के अंदर लेटेंसी भी आपको कुछ खास कम देखने को नहीं मिलती, उल्टा ज्यादा ही, तकरीबन 40 मिली सेकंड्स भी बोला गया। हालांकि ओवरऑल एक बात बता देता हूँ कि Starlink का जो कॉन्सेप्ट है वो बिल्कुल ही सिंपल सा है कि आपको ना इंटरनेट के लिए किसी भी वायर की यहाँ पे जरूरत नहीं पड़नी चाहिए, आप कहीं पर भी रहो आपको इंटरनेट की कनेक्टिविटी मिलनी चाहिए। ये देखा जाए तो आपके शहरों के लिए इतना ज्यादा सूटेबल नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी ज्यादातर शहरों के अंदर फाइबर इंटरनेट इजीली अवेलेबल है, चाहे जियो या एयरटेल की बात करें या फिर local third party ISP companies के बारे में बात करें, वो काफी सस्ते रेट के अंदर आपको इंटरनेट यहाँ पे प्रोवाइड कर देते हैं। इसके बाद जहां पर फाइबर नहीं पहुंच पाता, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए एयर फाइबर को इंट्रोड्यूस किया था, जिसका मतलब है कि एक डिवाइस आपके घर के बाहर होगा, घर के अंदर एक राउटर होगा जिसके अंदर आप 5G टेक्नोलॉजी का यूज करके HighSpeedInternet को यूज कर पाए। और इस टेक्नोलॉजी का भी इंप्लीमेंटेशन इंडिया में हुआ था और लोग भी हैं जो आज के समय में एयर फाइबर को यूज करते हैं। लेकिन मेन बात यहां पर है कि एयर फाइबर भी उतना ज्यादा सक्सेसफुल नहीं है। मार्केट में जो सबसे ज्यादा पॉपुलर टेक्नोलॉजी वो आपकी fiber broadband है, और जो लाइन से जो फाइबर आता है ना उसके अंदर स्पीड्स कंसिस्टेंट होती है, ज्यादा मिलती है, लेटेंसी भी कम होती है, वो सारे बेनिफिट होते हैं। उसके बाद आपकी एयर फाइबर आता है जो 5G टेक्नोलॉजी को यूज करता है, उसके अंदर लोगों ने फ्लक्चुएशन ऑफ स्पीड्स भी रिपोर्ट करी और बोला है कि कई बार स्पीड इनकंसिस्टेंट होती है, लेटेंसी भी ज्यादा चली जाती है, ये एक दिक्कत महसूस हुई है। इसके बाद देखा तो थर्ड पोजीशन पे जाके आपका सैटेलाइट बेस्ड कम्युनिकेशन इंटरनेट आएगा, जिसके अंदर Starlink होगा, जिसके अंदर वो यहाँ पे डायरेक्टली सैटेलाइट से यहाँ पे चलेगा। हालांकि इसका जो बेनिफिट होता है वो उधर पहुंचाया जा सकता है जहां पे आपकी फाइबर इंटरनेट या फिर मोबाइल फोन का टावर अभी तक नहीं पहुंच पाया, उस जगह तक इंटरनेट को अच्छे तरीके से एक्सेस कर पाना वो एक अच्छी चीज होगी। हालांकि इंडिया जैसे कंट्री के अंदर इंटरनेट का पेनिट्रेशन बढ़ा है, लेकिन फिर भी कुछ एरियाज ऐसे हैं जो अभी भी रिमोट में और इंटरनेट वहां नहीं पहुंच पाए, तो उन एरियाज के लिए काफी ज्यादा यूजफुल हो सकता है। रिमोट विलेजेस हो गए, या पहाड़ों में कोई छोटा सा गांव वगैरह हो गया। इसके अलावा इसका यूज केस हो सकता है कुछ बिजनेस और एंटरप्राइज लोगों के लिए जो इसे अपने छत पे लगा ले और उसे बैकअप इंटरनेट के तरीके से देखें। यानी कि मान लीजिए किसी का कोई नेचुरल कैलेमिटी आ गई या फिर कोई बाढ़ वगैरह आ गई, पानी ज्यादा भर गया, इंटरनेट की जो लाइन होती है वो डैमेज यहाँ पर हो गई। उसके बाद अगर इंटरनेट को एक्सेस करना है किसी भी बिजनेस प्रोफेशनल के लिए तो यहाँ पर ये जो लाइन रहती है आपकी सैटेलाइट वाली काफी ज्यादा यूजफुल हो सकती है। लेकिन अभी भी एक इंपॉर्टेंट चीज है कि ये जो इंप्लीमेंटेशन है ना अभी भी एक बहुत ही ज्यादा सरफेस लेवल का है और अभी भी इसका रियल वर्ल्ड इंपैक्ट कैसा होगा इसके बारे में नहीं पता। अगली चीज जिसके बारे में नहीं पता कि इसके एग्जैक्टली में प्राइसेस क्या होंगे और चार्जेस क्या होंगे, क्योंकि अभी जितने भी चार्जेस और प्राइसेस आए ना ज्यादातर रूमर फेस के अंदर है या स्पेकुलेशन है, यानी कि एग्जैक्टली में इसके चार्जेस क्या होंगे वो एक देखने वाली बात है। ऊपर से जियो और एयरटेल इसके प्रोडक्ट्स को यहाँ पर जब बेचेंगे Starlink के, तो जब खुद का जब ये लोग अपना satellite internet ये लोग लेकर आने वाले हैं तो वो चीज को ये लोग इंप्लीमेंट कैसे करते हैं, ये एक सवाल यहाँ पे रहेगा। और ओवरऑल बात की जाए तो इंटरनेट यूज करने का जो तरीका होगा ना वो लोगों का शायद इतना ज्यादा डेवलप ना हो, इतना ज्यादा बढ़े नहीं, लेकिन हाँ कुछ ऐसे एरियाज के लिए काफी ज्यादा यूजफुल हो सकता है। कहने का मतलब ये कि Starlink बहुत अच्छे तरीके से आ रहा है, एक अच्छी बात है कि सैटेलाइट कनेक्टिविटी मिलनी चाहिए और जियो और एयरटेल के साथ मिलकर आ रहा है तो कम से कम लोगों का भरोसा जियो और एयरटेल के ऊपर रहेगा, जिसके अंदर कम से कम वो लोग कुछ आफ्टर सेल सर्विस तो यहाँ पे प्रोवाइड कर सकते हैं। लेकिन ये जो प्रोडक्ट कैटेगरी है, जो इतना महंगा प्रोडक्ट ये लोग बने लेकर आ रही है Starlink, ये कितना ज्यादा सक्सेसफुल रहता है और नहीं रहता, ये देखने वाली बात है। क्योंकि बात ये कि सारा खेल प्राइसिंग का रहता है। अगर आप अच्छी क्वालिटी का इंटरनेट, अच्छी क्वालिटी की सर्विस अगर लोएस्ट प्राइस पर दोगे तो लोग उसे एक्सेप्ट करते हैं, लेकिन जैसे अपने प्राइसेस हाई करती है लोग उसको रिजेक्ट करना भी शुरू करते हैं। एक जमाना था जब जियो ने अपनी जियो फाइबर के रेट्स निकाले थे फ्री प्लान के बाद, और वो रेट्स काफी ज्यादा महंगे थे। उसके बाद लोगों ने उन जियो फाइबर के रेट को टोटली डिक्लाइन कर दिया और उसके एक साल के भीतर भीतर जियो अपने नए प्लान्स को लेकर आया और आज तक उन प्लान्स में कोई ज्यादा बड़ा मेजर चेंज नहीं किया और वो प्लान्स लगभग पिछले पांच साल से यहाँ पे चल रहे हैं। तो आप समझ सकते हैं कि जियो जैसी कंपनी यहाँ पे समझ गई कि किस तरीके से इंडिया का मार्केट बिहेव करता है, लोगों को सस्ते में अच्छी चीज चाहिए। ये चीज अगर Starlink अगर समझ जाएगा तो इंडिया में काफी सक्सेसफुल हो सकता है, लेकिन अगर नहीं समझेगा तो यार ये भी शायद इतना ज्यादा सक्सेसफुल ना हो पाए। हालांकि देखने वाली बात है कि Starlink की एंट्री इंडिया में कब होती है। Starlink का जो कुछ समय पहले इंडिया के लिए रजिस्ट्रेशन वगैरह भी शुरू किया था, लेकिन वो चीज भी आगे चल के यहाँ पे बंद कर दी थी। कहने का मतलब है कि अभी भी इस रेस में हम थोड़ा सा दूर है और ग्लोबल लेवल पर देखा जाए तो Starlink पॉपुलर है, लेकिन अभी भी मेन स्ट्रीम जो आपका वायर ब्रॉडबैंड होता है या आपके वायरलेस इंटरनेट होता है, वायरलेस 5G communication होता है ना, उसे भी रिप्लेस नहीं हो पाया। ये बस एक नीश कैटेगरी में बनके रह गया जहां पे लोगों को जरूरत है इंटरनेट की और बाकी लोग नहीं पहुंच पा रहे, बस उस गैप को यहाँ पे फिल करता है। बाकी देखते हैं कि आने वाले समय में Starlink जो रहता है उसको कब आता है, उसके प्राइसेस क्या होते हैं, एग्जैक्टली में लोगों का एक्सपीरियंस कैसा रहता है, ये एक देखने वाली बात होगी। क्या आप लोग एक्साइटेड हो Starlink के लिए? नीचे कमेंट बताओ। वीडियो पसंद आए तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। मैं आपसे मिलता हूं अपने नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Good bye.